बिना चश्मे के नहीं दिखता साफ तो इन सात चीज़ों को खाएँ। सालों से लगे चश्मे उतर जाएँगे। आँखों की कमजोरी एक आम समस्या है जो आजकल हर उम्र के लोगों को प्रभावित करती है। कमज़ोर आँखें हमें दैनिक जीवन में कई तरह की परेशानियों का सामना करा सकती हैं। ऐसे में आँखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए कुछ खास चीज़ों का सेवन करना ज़रूरी है। Hello friends, welcome back to unique Tadka. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए इन सात चीज़ों का सेवन अगर आप करते हैं तो ये आपकी आँखों के लिए बेहद फ़ायदेमंद हो सकता है। फ्रेंड्स, अपनी डाइट में इन सात चीज़ों को शामिल करके आप अपनी आँखों की रोशनी बढ़ा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर फॉलो करें जिससे कि आपको पूरी जानकारी मिल सके। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos, bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। तो फ्रेंड्स, चलिए आइए बात कर लेते हैं नंबर वन, ड्राई फ्रूट्स और फलियाँ। ड्राई फ्रूट्स में ओमेगा थ्री फैटी एसिड और विटामिन ई जैसे कई पोषक तत्व होते हैं जो आँखों के लिए बेहद फ़ायदेमंद होते हैं। ड्राई फ्रूट्स में बादाम, अखरोट, काजू, मूंगफली, ब्राज़ील नट्स और किशमिश शामिल हैं। फलियों में भी ओमेगा थ्री फैटी एसिड और विटामिन ई पाया जाता है। फलियों में दाल, छोले, अरहर और मूंग शामिल हैं। नंबर टू, खट्टे फल। खट्टे फलों में विटामिन सी होता है जो आँखों के लिए बहुत ज़रूरी है। विटामिन सी आँखों को फ्री रेडिकल से बचाने में मदद करता है। खट्टे फलों में संतरा, अंगूर, नींबू, मौसमी, अमरूद शामिल हैं। नंबर थ्री, मछली। ओमेगा थ्री फैटी एसिड का एक बहुत अच्छा सोर्स है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड आँखों को स्वस्थ रखने में मदद करता है। मछली में सालमन, टूना, मैकेरल, सार्डिन और हेरिंग शामिल हैं। नंबर फोर, बीज। बीजों में omega three fatty acid, vitamin E और जिंक जैसे पोषक तत्व होते हैं जो आँखों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। बीजों में चिया सीड, अलसी के बीज, सूरजमुखी के बीज शामिल हैं। नंबर फाइव, हरी पत्तेदार सब्जियाँ। पत्तेदार स, हरी सब्जियों में ल्यूटिन और जैक्सैंथिन जैसे पोषक तत्व होते हैं जो आँखों को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। पत्तेदार हरी सब्जियों में पालक, ब्रोकली, केला और कोलार्ड ग्रीन्स आदि शामिल हैं। नंबर सिक्स, शकरकंद। शकरकंद में बीटा कैरोटीन होता है जो आँखों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। बीटा कैरोटीन आँखों को अंधेरे में रोकने में मदद कर सकता है। नंबर सेवन, अंडे।
अंडे ल्यूटिन और जैक्सैंथिन के साथ साथ विटामिन ई और जिंक का भी बहुत अच्छा सोर्स है, जो आँखों के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है। तो फ्रेंड चलिए आइए अब बात कर लेते हैं इन चीज़ों को खाने के तरीके के बारे में। आप इन चीज़ों को अपनी डाइट में शामिल करने के लिए कई तरह के तरीके अपना सकते हैं। उदाहरण के लिए आप ड्राई फ्रूट्स और फलियों को स्नैक्स के रूप में खा सकते हैं, खट्टे फलों का जूस पी सकते हैं, मछली को सलाद या फिर सब्जियों के साथ खा सकते हैं, बीजों को सलाद या दही में मिला सकते हैं, पत्तेदार हरी सब्जियों का सूप सलाद बना सकते हैं, शकरकंद को सब्जी या हलवा के रूप में भी खा सकते हैं और अंडे को उबला तला ऑमलेट के रूप में भी आप खा सकते हैं। फ्रेंड चलिए आइए कुछ बातों को अगर आप ध्यान में रखते हैं तो ये आपकी आंखों के लिए बेहद फ़ायदेमंद हो सकता है। इन चीज़ों को अपनी डाइट में शामिल करने के साथ साथ आपको नियमित रूप से आँखों की जांच करवानी चाहिए। अगर आपको आँखों की कोई समस्या है तो किसी डॉक्टर या आहार विशेषज्ञ से आप सलाह ले सकते हैं। आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए इन सात चीज़ों को अपनी डाइट में शामिल करना एक अच्छा तरीका है। इन चीज़ों को खाने से आपकी आँखों की रोशनी में सुधार होगा और आप लंबे समय तक बिना चश्मे के साफ देख सकेंगे।
आई होप आपको ये जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos, bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। Thanks for full watch and bye bye and take care all of you.